Decision making, suppose कि आपके पास एक लाख रुपए हैं और आपको जो है वो इन्वेस्ट करना है। तो अब यहाँ पे जब आप इन्वेस्टमेंट करने के लिए जाते हैं तो आप देखेंगे कि एस बी आई है मार्केट में, पी एन बी है, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया है, एच डी एफ सी है, यानी कि अलग-अलग बैंक हैं। अब उन अलग-अलग बैंक में अलग-अलग स्कीम्स है। कहीं पे एफ डी पे जो है आपको सेवन परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा होगा, तो कहीं पे एफ डी पे आपको six point nine percent interest मिल रहा होगा, कहीं पे आपको जो है बॉन्ड पे ज़्यादा मिल रहा होगा। तो यहीं पे आप जो है स्टॉक मार्केट में चले जाएँ, इक्विटी में लगा दें, एक लाख का हो सकता है कि दस लाख भी हो जाए, लेकिन वहाँ पे Risk भी है, हो सकता है कि आपका एक लाख पूरा का पूरा डूब भी जाए। तो अब different different course of action आपके सामने हैं। अब उनमें से जो आप बेस्ट ऑप्शन चूज़ करोगे, यानी कि जो पॉसिबल ऑप्शन है उनमें से जब आप किसी एक ऑप्शन को चूज़ करते हो कि ठीक है मैं एस बी आई में एफ डी कर देता हूँ, मैं Risk नहीं लूँगा, मैं जो है इक्विटी में नहीं लगाऊंगा, मैं जो है प्रेफरेंस शेयर परचेज कर लेता हूँ। तो जब आप कोई मल्टीपल ऑप्शन में से जब कोई एक ऑप्शन चूज़ करते हो तो वही चीज़ क्या कहलाती है, Decision Making कहलाती है। आपके पास एक लाख रुपए इन्वेस्टमेंट के थे, आप क्या किया, आपने उस एक लाख रुपए को जो है एस बी आई में ना इन्वेस्ट करके, पी एन बी में ना इन्वेस्ट करके आपने इक्विटी में इन्वेस्ट कर दिया, या फिर आपने Risk नहीं लेना चाहा और आपने क्या किया, एस बी आई में एफ डी कर दिया। तो जो भी मल्टीपल ऑप्शंस हैं आपके पास उनमें से जो भी आपने एक ऑप्शन चूज़ किया तो ये चीज़ क्या कहलाता है, Decision Making कहलाता है। The selection of a course of action from among two or more possible options, तो वो चीज़ क्या है, Decision Making है। यानी कि जब आपके पास दो या दो से अधिक ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं तो उनमें से जब आप किसी एक को सिलेक्ट करते हो तो वो चीज़ क्या कहलाती है, Decision Making कहलाती है। तो it's all about choosing from the available option, यानी कि आपके पास मल्टीपल बैंक्स हैं, आप किसी भी बैंक में एफडी कर सकते थे, लेकिन आप क्या करते हो, सर्च करते हो, research करते हो, डेटा कलेक्ट करते हो, उसके बाद फिर जो है आपको उनमें से किसी एक बैंक को सिलेक्ट करते हो और उसमें जो है अपना पैसा इन्वेस्ट कर देते हो, एफडी कर देते हो या फिर किसी और स्कीम में पैसे लगा देते हो। तो that is called decision making. और जितना अच्छा चॉइसेस आप बनाओगे, जितना अच्छा सिलेक्शन आप करोगे, उतना ही अच्छे आप क्या कहलाओगे, डिसीजन मेकर कहलाओगे। The better choices you make, the better decision maker you will become. यानी कि आपने किसी कोई डिसीजन लिया, आपने सपोज आपको जो है प्रमोशन करना था एम्प्लॉय का, तो वहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन, दो जो है कैंडिडेट अवेलेबल थे, दोनों सेल्स पर्सन थे, उनको जो है सेल्स मैनेजर बनाना था। तो अगर आपने जिस दोनों में से जिसको भी सेल्स मैनेजर बनाया उसने अच्छा परफॉर्म किया, तो यानी कि आपने बेटर चॉइस चूज़ किया, और बेटर चॉइस चूज़ किया यानी कि आप जो है एक अच्छे डिसीजन मेकर कहलाओगे। क्लियर? तो a decision making process is a series of steps taken by individual to determine the best option और course of action to meet their need. यानी कि आप अपनी नीड को फुलफिल करने के लिए या फिर ऑर्गेनाइजेशन की जो भी नीड है उसको फुलफिल करने के लिए जब कोई इंडिविजुअल जो है वो डिफरेंट कोर्स ऑफ एक्शन में से कोई बेस्ट जो है स्टेप को चूज़ करता है, बेस्ट एक्शन को चूज़ करता है, तो वही चीज़ क्या कहलाती है, Decision Making कहलाती है। और उसमें जो भी स्टेप्स वो परफॉर्म करता है उसको क्या कहते हैं, Decision Making प्रोसेस कहते हैं। जैसा कि हमने एग्जांपल के तौर पे आपको बताया अभी कि आपके पास एक लाख रुपए हैं, आप जो है कहाँ इन्वेस्ट कर सकते हो, आप एसबीआई में बॉन्ड में इन्वेस्ट कर सकते हो या फिर पीएनबी के इक्विटी में इन्वेस्ट करते हो। दोनों ऑप्शन आपके पास अवेलेबल हैं, दोनों में से जो है आप जो चूज़ करोगे वो चीज़ Decision Making कहलाएगी। क्लियर? तो decision making environment हम बात कर लें तो decision making environment कहने का मतलब है कि किस कंडीशन में, decision making environment का कहने का मतलब है कि किस कंडीशन में जो है आप decision making कर रहे हो। पहली कंडीशन ये हो सकती है कि आपके पास पूरी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है और वहाँ पे सर्टेनिटी है, यानी कि वहाँ पे आपको पता है कि एसबीआई के बॉन्ड में अगर आप इन्वेस्ट करोगे तो वहाँ पे सात परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा आपको। लेकिन इक्विटी में क्या है, इक्विटी एक ऐसा environment है जहाँ पे आपको अनसर्टेनिटी है, वहाँ पे हो सकता है कि आपको फिफ्टी परसेंट का रिटर्न मिल जाए, वहीं पे हो सकता है कि पूरा जो है नेगेटिव में चला जाए, कि पूरा का पूरा आपका जो एक लाख रुपये है वो पूरा का पूरा डूब सकता है। तो decision making environment मतलब कि किस कंडीशन में आप जो है decision making कर रहे हो, किस कंडीशन में आप जो है बेस्ट कोर्स ऑफ एक्शन को सिलेक्ट कर रहे हो, वो चीज़ decision making environment कहलाता है। The environment in which a decision is made, वो इंफॉर्मेशन अवेलेबल यानी कि कंप्लीट इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, पार्शियल इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, या फिर कोई इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, आपके पास पूरी इंफॉर्मेशन है ही नहीं, किस कंडीशन में आप जो decision making कर रहे हो। नॉलेज ऑफ द सिचुएशन, आपको सिचुएशन के बारे में पता है या नहीं पता है, या फिर आधा अधूरा पता है। Nature of the problem, problem किस तरीके का है, किस नेचर का प्रॉब्लम है। क्लियर, वो जो है एचआर से रिलेटेड है, वो मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड है, वो प्रोडक्शन से रिलेटेड है, वो इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड है, किस टाइप का प्रॉब्लम है। क्लियर, तो where there is a certainty, uncertainty और risk to which the decision is made under, तो उसको हम क्या कहते हैं, decision making environment. तो इसके बेसिस पे जो decision making environment है हम उसको जो है तीन टाइप में डिवाइड कर सकते हैं। There are three type of decision making environment. पहला सर्टेनिटी, दूसरा अनसर्टेनिटी और तीसरा Risk सिचुएशन, यानी कि Risk से देख देख कह सकते हैं आप इसको। तो सर्टेनिटी मतलब कि जहां पे सर्टेन है, चीज़ें निश्चित हैं, यानी कि अगर आप एसबीआई के एफडी में इन्वेस्ट करोगे तो आपको सात परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा ही मिलेगा। तो यहाँ पे आसानी से आप जो है decision making कर सकते हो कि एसबीआई के एफडी में करोगे तो सात percent, central bank of India के एफडी में करोगे तो सिक्स पॉइंट नाइन परसेंट और वहीं पे पीएनबी में करोगे तो सेवन पॉइंट वन परसेंट। तो यहाँ पे सीधे सीधे आप क्या करोगे, डिसीजन ले लोगे कि आपको एक लाख इन्वेस्ट करना है तो आप जो है पीएनबी में जाओगे, वहाँ पे सेवन पॉइंट वन परसेंट इंटरेस्ट मिला, आप वहाँ पे इन्वेस्ट कर दोगे। तो सर्टेनिटी यहाँ पे हर चीज़ जो है क्या है आपको निश्चित है, आपको पता है, पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, आप जाके decision making कर लेते हो। तो एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए पहला क्या है, decision making under certainty. तो under the condition of certainty accurate, measurable and reliable information on which to base decision is available, यानी कि जिस बेसिस पे आप डिसीजन लेने जा रहे हो वो इंफॉर्मेशन एक्यूरेट है, मेजरेबल है और रिलायबल है, उसके बेसिस पे आप जो है decision making करते हो। यानी कि आपने तीनों बैंक में जाके वहाँ से डेटा कलेक्ट कर लिया कि एफडी पे कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है और फिर जो है उसके बाद आपने डिसीजन ले लिया कि पीएनबी में हमें इन्वेस्ट कर देना क्योंकि सेवन पॉइंट वन परसेंट का इंटरेस्ट वहाँ पर मिल रहा है। तो एक्यूरेट है, मेजरेबल और रिलायबल इंफॉर्मेशन जो है सर्टेनिटी के केस में वहाँ पे अवेलेबल होती है। There is only one outcome of each alternative, यानी कि यहाँ पे जो भी अल्टरनेटिव आपके पास अवेलेबल है उसका एक ही आउटकम होता है। अब सपोज करें कि एस बी आई के एफ डी में इन्वेस्ट करते हैं तो वहाँ पे आपको पता है कि सेवन परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा, एक ही आउटकम है, वहाँ पे लॉस नहीं हो सकता। वहाँ पे क्या है कि सेवन परसेंट का इंटरेस्ट आपको मिलेगा। पीएनबी में गए, दूसरा अल्टरनेटिव क्या है, पीएनबी में गए, वहाँ पे सेवन पॉइंट वन इंटरेस्ट है, तो वहाँ पे आपको पता है कि कंफर्म है कि वहाँ पे भी क्या है सेवन पॉइंट वन परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा। कोई एक आउटकम है, दूसरा कोई आउटकम है ही नहीं कि नहीं भी आपने इन्वेस्ट कर दिया सेवन पॉइंट वन नहीं मिलेगा, सिक्स मिल जाएगा या फिर जो है, अ, एट मिल जाएगा, ऐसा नहीं। एफडी है, फिक्स डिपॉजिट है, वहाँ पे सेवन पॉइंट वन परसेंट मिलेगा ही मिलेगा आपको। क्लियर। तो एक आउटकम होता है वहाँ पे अल्टरनेटिव का। किस केस में, certainty के केस में। वहाँ पे एक्यूरेट, मेजरेबल और रिलायबल इन्फॉर्मेशन आपके पास अवेलेबल होती है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन होती है और आसान होता है। ये certainty के केस में जो decision making होता है ना वो सेफेस्ट होता है और वहाँ पे क्या है लेस, लीस्ट रिस्की होता है। यहाँ पे Risk जो है लेस होता है, बहुत कम होता है। यहाँ पे Risk के चांसेस होते ही नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सीधा सीधा आपको पता है कि यहाँ पे एसबीआई में करोगे तो इतना मिलेगा, पीएनबी में करोगे तो इतना मिलेगा, वहाँ पे कोई जो है, अ, डायलेमा की, अ, सिचुएशन होती ही नहीं है। क्लियर। तो जो decision making under certainty में होता है वहाँ पे डिफरेंट टेक्निक्स यूज़ किए जाते हैं, जैसे linear programming, queuing model, inventory model, capital budgeting, break even analysis, break even point analysis. तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आप जो है पूरा डेटा अवेलेबल होता है, आपको जो है सीधे फाइंड और decision making करना होता है। अब जैसे कि आपको इन्वेंट्री मॉडल है तो वहाँ पे डिसाइड करना है कि आपको कितना इन्वेंट्री चाहिए या फिर इन्वेंट्री कब ऑर्डर करना होगा, री ऑर्डर पॉइंट क्या हो सकता है आपका। तो वहाँ पे आपके पास पूरा डेटा अवेलेबल होता है, आप जो उसके बेसिस पे री ऑर्डर पॉइंट को कैलकुलेट कर लेते हो। यानी कि आपको जो है ये जानना है कि कब हम जो, जो है री ऑर्डर करना है सप्लायर के पास, तो पता चला कि हाँ हर पंद्रह दिन पे आपको री ऑर्डर कर देना है। तो आपने कैलकुलेशन किया, पूरा डेटा अवेलेबल होता है, उसके बेसिस पे कैलकुलेट कर लेते हो। कितना इन्वेंट्री मेंटेन रखना है उसके भी, उसको भी जो आप आसानी से कैलकुलेट कर सकते हो। तो ये क्या है certainty, यहाँ पे जहाँ पे कंप्लीट इन्फॉर्मेशन, रिलायबल इन्फॉर्मेशन आपके पास अवेलेबल होती है और उसके बेसिस पे आपको जो है decision making करना होता है। अब सपोज कीजिए जैसे कि एचआर हैं आप, ठीक है, तो आपको जो है बेस्ट कैंडिडेट सेलेक्ट करना है अपने यहाँ पे एक मार्केटिंग के लिए, ठीक है। तो अब आपके पास तीन वहाँ पे जो है, अ, एप्लीकेशन आते हैं, एक मार्केटिंग से जो है ग्रेजुएशन किया, पीजी किया हुआ है, एक जो है ऑपरेशन से पीजी किया हुआ है और तीसरा जो है उसने फाइनेंस से पीजी किया हुआ है, यानी कि mba किया हुआ है। तो बट ऑब्वियसली तो यहाँ पे क्या है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, आप आसानी से वहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। हाँ भाई हमें मार्केटिंग के लिए चाहिए तो हम मार्केटिंग वाले कैंडिडेट को आसानी से रिक्रूट कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि सारी इन्फॉर्मेशन आपको जो है एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन अवेलेबल होती है और कोई एक ही आउटकम होता है और उसमें से आप आसानी से decision making कर सकते हैं। वहीं पे दूसरा है decision making risk situation, under risk situation. यहाँ पे क्या है कि आप जो है Risk में decision making करना होता है। यहाँ पे क्या होता है कि जो अल्टरनेटिव्स होते हैं ना उसके मल्टीपल आउटकम्स होते हैं। यहाँ पे जो अल्टरनेटिव होंगे उसके मल्टीपल आउटकम होंगे। आप यहाँ पे ये लाइन जरूर याद रखिएगा। The decision maker has incomplete information about available alternative but has a good idea of the probability of outcome for each alternative. तो Risk सिचुएशन में क्या होता है यहाँ पे कि जो डिसीजन मेकर होता है उसके पास कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं होती है, इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन होती है, पार्शियल इंफॉर्मेशन होती है। बट यहाँ पे क्या होता है कि उसके पास अल्टरनेटिव होता है और उसको प्रोबेबिलिटी ऑफ आउटकम के बारे में पता होता है। यानी कि अगर वो एसबीआई में इक्विटी में इन्वेस्ट करता है तो उसको प्रोबेबिलिटी है, उसको आइडिया है कि हाँ यहाँ पे एटलीस्ट जो है पॉइंट फाइव चांसेस हैं कि यहाँ पे हमें लॉस हो सकता है, या फिर पॉइंट टेन परसेंट चांसेस हैं, पॉइंट टेन चांसेस हैं कि जो है हमें प्रॉफिट हो सकता है। तो यहाँ पे उसको प्रोबेबिलिटी, जो प्रोबेबिलिटी ऑफ आउटकम है किसी भी एक्शन का, उसको वो चीज़ पता होती है Risk के केस में। तो multiple outcome for each alternative with non probability of occurrence of each outcome. तो यहाँ पे क्या है, मल्टीकम, मल्टीपल आउटकम है। देखिए Certainty में क्या था कि सिंगल आउटकम था, यानी कि जो भी अल्टरनेटिव आपके पास है उसमें उसका जो भी आउटकम आएगा वो सिंगल होगा, वन आउटकम होगा। एफडी में इन्वेस्ट करोगे एसबीआई के तो सेवन पॉइंट वन परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा। लेकिन यहाँ पे क्या है, Risk के केस में मल्टीपल आउटकम है, यानी कि आप इक्विटी में इन्वेस्ट करने गए तो वहाँ पे लॉस भी हो सकता है, वहाँ पे प्रॉफिट भी हो सकता है, वहाँ पे टेन परसेंट का जो है आपको इंटरेस्ट मिल सकता है, वहाँ पे माइनस टेन परसेंट भी जा सकता है। तो मल्टीपल आउटकम है। लेकिन यहाँ पे क्या है, प्रोबेबिलिटी आपको पता होती है Risk के केस में। और जो दूसरा आएगा, तीसरा आएगा Uncertainty, वहाँ पे बस यही डिफरेंस होता है कि वहाँ पे प्रोबेबिलिटी आपको नहीं पता होती है। क्लियर, वहाँ पे भी मल्टीपल आउटकम होगी Uncertainty में, लेकिन वहाँ पे क्या होगा कि आपको प्रोबेबिलिटी नहीं पता होगी। Risk के केस में आपको प्रोबेबिलिटी पता होती है, इसके बेसिस पे आप जो पे एफ, पे ऑफ बना लेते हो और उसके बेसिस पे आप Decision Making कर लेते हो। लेकिन Uncertainty के केस में क्या होता है कि वहाँ पे आपको प्रोबेबिलिटी भी नहीं पता होती है कि कितने चांसेस हैं प्रॉफिट होने के, कितने चांसेस हैं लॉस होने के, तो वो Uncertainty सिचुएशन कहलाता है। तो such decision making under risk situation, such decisions are associated with events that could either be very successful और quite disastrous for the organisation. तो Risk केस में क्या है भाई, हायर Risk हायर गेन, जितना ज़्यादा Risk लोगे उतना ज़्यादा गेन भी होगा, लेकिन वहाँ पे लॉस होने के भी चांसेस होते हैं। तो यहाँ इस टाइप के डिसीजन में, अ, जो है वहाँ पे सक्सेसफुल भी हो सकता है और डिजास्टर्स भी हो सकता है। तो the best course of action to take in risky environment is first analysing the risk of all the alternative action based on the information available. तो जो भी इंफॉर्मेशन आपके पास अवेलेबल है उसको पहले आप अच्छे से एनालाइज कर लीजिए, जो प्रोबेबिलिटी है उसको चेक करिए, उसके हिसाब से पे ऑफ बनाइए और कैलकुलेट करिए कि किस, अ, अल्टरनेटिव में कितना Risk है, और उसके बाद जो है फिर आप Decision Making कर सकते हैं। वहीं पे तीसरा है decision making under uncertainty. Uncertainty यानी कि यहाँ पे क्या है कि आपके पास पूरी इंफॉर्मेशन है ही नहीं, इनकम्प्लीट है, पार्शियल इंफॉर्मेशन नहीं है, बल्कि आधी अधूरी इंफॉर्मेशन है। क्लियर, तो उस केस में आप जो है यहाँ पे Decision Making कैसे कर सकते हैं। तो the decision maker is not aware of all available alternative, the risk associated with each and the consequences of each alternative और देयर प्रोबेबिलिटीज। तो यहाँ पे क्या है कि सभी अल्टरनेटिव के बारे में उसको इन्फॉर्मेशन नहीं होती है। दूसरा कि हर अल्टरनेटिव के साथ क्या Risk एसोसिएट है वो भी उसको नहीं पता होता है। तीसरा कि जो कॉन्सिक्वेंसेज होंगे हर अल्टरनेटिव का या फिर जो प्रोबेबिलिटी है उसके बारे में भी उसको पता नहीं होता है। तो that is called uncertainty. यहाँ पे उसके पास इंफॉर्मेशन ही नहीं है किसी चीज़ के बारे में ढंग से। तो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे भी मल्टीपल आउटकम है हर अल्टरनेटिव का, लेकिन यहाँ पे प्रोबेबिलिटी भी जो है वो पता नहीं है। तो यानी कि आपको पता है कि अगर आप कोई एक्शन लोगे, कोई डिसीजन लोगे तो उसके लॉस भी हो सकता है, उसका प्रॉफिट भी हो सकता है उस डिसीजन से, लेकिन Risk के केस में प्रोबेबिलिटी तो पता थी एटलीस्ट कि हाँ चलो पॉइंट फाइव ही चांसेस है कि यहाँ पे आप लॉस हो जाएगा, बाकी आपको प्रॉफिट होना है। लेकिन Uncertainty के केस में आपको ये भी नहीं पता है कि लॉस के कितने चांसेस हैं और प्रॉफिट के कितने चांसेस हैं। तो that is called uncertainty environment. For example, a grocery shop owner must decide how many packets of milk to purchase every day in the face of uncertain demand. यानी कि जब किसी ग्रॉसरी शॉप पे है आप सभी पैकेट दूध मिल्क अमूल या फिर पराग का परचेज करते होंगे, तो वहाँ पे क्या होता है कि जो ग्रॉसरी शॉप है उसको ये चीज़ नहीं पता होती कि उसको कितना जो है पैकेट अमूल या फिर पराग का जो है अपने यहाँ पे रखना है। क्यों? क्योंकि उसको पता ही नहीं कि कल कितनी डिमांड होगी। आज जो है उसके यहाँ पे साठ जो है पैकेट बिक गए, लेकिन कल पता चला कि दस भी नहीं बिके। तो इस केस में क्या है, यहाँ पर Uncertainty है डिमांड की। तो उस केस में जब उसको डिसाइड करना होगा कि कितना जो है उसको अपने यहाँ पे दूध का पैकेट रखना चाहिए, वो decision making under uncertainty आ जाएगा। तो that is decision making under uncertainty. तो यहाँ पे आपको decision making environment में तीनों environment आपको ध्यान रखने होंगे। Decision making under certainty, जहाँ पर पूरी इंफॉर्मेशन, कंप्लीट इंफॉर्मेशन होती है, कोई पॉसिबल वन पॉसिबल आउटकम होता है किसी भी अल्टरनेटिव का, और वहाँ पे Decision Making करना आसान होता है। Decision making under risk के सिचुएशन में क्या होता है, वहाँ पे आपको मल्टीपल आउटकम होते हैं किसी भी अल्टरनेटिव के, लेकिन वहाँ पे आपको प्रोबेबिलिटी भी पता होती है। यानी कि अगर आप इक्विटी में इन्वेस्ट करने जाए तो वहाँ पे आपको प्रोबेबिलिटी पता होगी कि हाँ पॉइंट फाइव चांसेस हैं कि लॉस हो जाएगा, वहीं पे पॉइंट टेन परसेंट चांसेस है कि जो है आपको प्रॉफिट हो सकता है। तो यानी कि वहाँ पे आपको प्रोबेबिलिटी भी पता होती है। लेकिन अंडर दी Uncertainty यहाँ पे क्या होता है, इन्फॉर्मेशन कंप्लीट नहीं होती, आपको अल्टरनेटिव, सभी अल्टरनेटिव के बारे में भी नहीं पता होता, और यहाँ पे जो Risk एसोसिएट है वो भी नहीं पता होता। यहाँ पे प्रोबेबिलिटी क्या होती है, वो अननोन होती है, यानी कि कितने परसेंट चांसेस हैं कि लॉस हो जाएगा, फिर कितने परसेंट चांसेस है कि प्रॉफिट होगा, आपको पता ही नहीं होता। उस केस में आपको जो है Decision Making करना होता है। तो वो चीज़ क्या कहलाती है, decision making under uncertainty. Clear? तो हम decision making under risk और decision making under uncertainty, इसमें जो है दो तीन मेथड हैं और उसके न्यूमेरिकल हैं, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। Wish you all the best, keep watching.